दोस्तों, अब इस वीडियो में हम अपना using by long division method इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे। तो बिल्कुल आसान है दोस्तों, एक बार समझना है बस, उसके बाद आप किसी भी नंबर का Long division मेथड से स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं। टू डिजिट को लो अंडरलाइन कर दे, फिर आगे टू डिजिट को लिए अंडरलाइन कर दे, फिर आगे बढ़े, आपके पास सिंगल डिजिट का नंबर आ गया कितना, थ्री। इस थ्री के लिए हम यहाँ पे लेंगे वन मल्टीप्लाई वन, कितना होता है, वन होता है। देखिए यह जो वन आया है ये आपका यहाँ पे इस तीन से छोटा है। वन मल्टीप्लाई वन करने पर हमें जो वैल्यू मिली है ये आपका क्या है, तीन से छोटा है। इसको एक बार यहाँ लिख देना। आगे जैसे हम देखें अपना टू मल्टीप्लाई टू कितना आ गया, फोर, ग्रेटर देन थ्री है, तो हम इसको नहीं ले सकते। यानी यहाँ पर हमें एक ऐसी संख्या का चुनाव करना है जिसका खुद के साथ मल्टीप्लाई करने पर जो वैल्यू आ रहा है यह वैल्यू या तो इस थ्री के बराबर होना चाहिए या इससे कम। ओके, तो वन के लिए चेक किया कम आ रहा है। अब इससे एक बड़ी संख्या लेकर भी चेक करना है, तो बड़ी संख्या लेके चेक किया तो उसका मल्टीप्लाई करने पर जो वैल्यू आ रहा है वो आपका तीन से बड़ा आ गया, यानी हमें इससे पहले वाली संख्या जिसका मल्टीप्लाई करने पर क्या आ रहा है, कम आ रहा है, उसको लेना, यानी वन मल्टीप्लाई वन ले लिया, ऐसे समझो। ओके, देखिए अब इसको ऐड करना है, माइनस करना है, कितना टू आ गया। इसके साथ हम अगला टू डिजिट का नंबर है इसको हम यहाँ ले आ जाते हैं। अब इसके साथ हम कौन सी संख्या लें उसका गुणा करें कि हमें यह मिलना चाहिए या इससे कम। देखिए हम आठ लिया, आठ का गुणा किया, आठ आठ चौंसठ, छः करे चला गया, सोलह छः आपका कितना बाईस, बिल्कुल इसके नज़दीक पहुंच गया। आपका दो सौ अड़तीस से दो सौ चौबीस। आगे नौ लेंगे, नौ का गुणा करेंगे इससे बड़ा आ जाएगा। ओके, हमने किसको आठ को लिया, फिर इनको ऐड कर दिया, इसको माइनस कर दिया। अब उसके बाद हम क्या किए, अगला जो टू डिजिट का नंबर है इसको यहाँ ले आए, ठीक है, आसान है। अब इसके साथ जैसे मैंने चार लिया, चार का गुणा किया, चार सौ सोलह एक करे चला गया, छः सौ चौबीस एक पच्चीस दो करे चला गया, बारह दो कितना चला, एग्जैक्ट हमें यही मिल गया। किसको लिया हमने अपना चार को, फिर माइनस किया जीरो आ गया। यह जो हमारा वैल्यू निकला है ये आपका दोस्तों इसका स्क्वायर रूट का वैल्यू है। तो इस तरीके से हम अपना स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं by using long division method. ऐसे ही मस्त मस्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर विजिट करें। धन्यवाद।